नमस्कार दोस्तों, मेरे OfficeGuru चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम सीखेंगे Excel में कि हाईएस्ट सेल क्या है, कितना है, वो हम फाइंड आउट करेंगे। जैसे कि दोस्तों मेरे पास एक डेटा है सिंपल सा, देखिए यहाँ पे मैंने कुछ एम्प्लॉय के नाम अपडेट किए हैं और उनके सामने जैन मंथ में इन, इन एम्प्लॉय ने कितना काम किया या कितना सेल किया वो मैंने यहाँ पे अपडेट किया है दोस्तों। सेम फेब मंथ में कितना किया है, मार्च में भी है, अप्रैल में है, मई है और जून है। मतलब मैंने सिक्स मंथ का डेटा यहाँ पे कुछ अपडेट किया है रैंडमली। तो दोस्तों हम चाहते हैं कि विनय ने मैक्सिमम सेल कितना किया है, मतलब हाईएस्ट सेल कितना किया है। उसके सेल की रेंज सिक्स मंथ की देखिए दोस्तों 60, 78, 93, 53, 100 और 21। तो हम यहाँ पे एक ऐसा फंक्शन लगाएंगे जहां से वो क्या करेगा, उसकी इस छः महीने के सेल्स की रेंज में से सबसे हाईएस्ट जो नंबर है वो आपको यहाँ पे फाइंड आउट करके देगा। और दोस्तों और एक बात, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए दोस्तों हम शुरू करेंगे कि ये फंक्शन हम कैसे अप्लाई करें। विनय ने पूरे सिक्स मंथ में हाईएस्ट सेल कितना किया है वो फाइंड आउट करने के लिए हम फंक्शन यूज करेंगे। Excel का फंक्शन है मैक्सिमम, वो ऐसे लिखते हैं दोस्तों is equal to M A X, बस ओपन ब्रैकेट कीजिए दोस्तों। इस फंक्शन के भी कुछ पैरामीटर्स है, नंबर वन नंबर टू। तो आपको नंबर वन नंबर टू जो नंबर है वो ऐसे सेपरेट सेपरेट नहीं देने दोस्तों, आपको डायरेक्ट सिलेक्ट करना है माउस से यहाँ से लेके यहाँ तक, बराबर दोस्तों। ये है सिक्स मंथ का सेल, उसकी आपको पूरी रेंज देनी है और करना है ब्रैकेट क्लोज। ब्रैकेट क्लोज करने के बाद सिंपली प्रेस कीजिए दोस्तों एंटर। तो ये जो नंबर जो डिस्प्ले हो रहा है दोस्तों ये विनय का हाईएस्ट सेल है, मतलब विनय ने छह महीने में सबसे ज्यादा सेल सौ किया है, बराबर दोस्तों। देखिए हंड्रेड नंबर सब में से बड़ा है, Highest number है, तो ये यहाँ पे डिस्प्ले होता है। मतलब maximum function क्या करेगा, जो भी उसमें आप नंबर की रेंज देंगे उन नंबर में से Highest Number आपको फाइंड आउट करके देगा। तो इस प्रकार से ये फंक्शन है दोस्तों। अभी मैं चाहता हूं कि हरीश शिंदे, जय मोरे, इन सब एम्प्लॉय के Highest Number यहाँ पे आ जाए लास्ट सिक्स मंथ के। तो मैं क्या करूंगा दोस्तों, सिंपली ये मैक्सिमम जो फंक्शन यहाँ पे यूज किया है उस फंक्शन को नीचे की तरफ मैं ड्रैग करूंगा इस सेल में। तो बस आपको यहाँ पे माउस से प्लस साइन को नीचे की तरफ सिलेक्ट करके नीचे आपको सिर्फ ड्रैग करना है या खींचना है।
तो दोस्तों ये ऑटोमेटिक आपको डिस्प्ले करेगा कि हरीश का हाईएस्ट सेल है 76, जय मौर्य का 98, लोकेश शर्मा का 88 और वसीम खान का 92। मतलब इन सेल्स ऑफिसर ने लास्ट सिक्स मंथ में हाईएस्ट सेल किया है ये वाला। तो इस तरीके से आप मैक्सिमम नंबर फाइंड आउट कर सकते हैं दोस्तों। और एक Maximum Function हम यहाँ पे लगाएंगे दोस्तों कि अगर आपके मैनेजर ने कहा कि मुझे जानना है कि जनवरी मंथ में हाईएस्ट सेल क्या हुआ है, तो आप यहाँ पे भी Maximum Function लगा सकते हैं, is equal to M A X. देखिए दोस्तों, ओपन ब्रैकेट कीजिए, सॉरी मैक्स मैक्सिमम। ठीक है दोस्तों, आपको सिंपली यहाँ पे क्या सिलेक्ट करना है, आपके मैनेजर को चाहिए कि जनवरी में हाईएस्ट सेल कितना हुआ। आपको जनवरी की ये सेल्स के नंबर को आपको सिंपली सिलेक्ट करना है दोस्तों और करना है ब्रैकेट क्लोज। ब्रैकेट क्लोज करने के बाद दोस्तों एंटर प्रेस कीजिए। एंटर प्रेस करने के बाद आपको ये आंसर आएगा 78। मतलब जनवरी में 78 इतना ही हाईएस्ट सेल हुआ है, उसके ऊपर नहीं हुआ है। तो इस तरीके से आप दोस्तों फेब, मार्च, अप्रैल, मई, जून का भी लगा सकते हैं दोस्तों। आपको क्या करना है, यहाँ पे ये जो फंक्शन है, यहाँ पे देखिए डबल क्लिक करने के बाद फंक्शन दिखाई देगा, बराबर है। तो दोस्तों इस फंक्शन को भी आप ये प्लस साइन को राइट साइड को खींच सकते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे आता है दोस्तों हर मंथ की हाईएस्ट सेल कितनी है वो यहाँ पे आपको डिस्प्ले होगी, वो भी मैक्स फंक्शन के साथ दोस्तों। और ये अगर आपको खींचने में अगर आपको कुछ थोड़ा बहुत दिक्कत आ रही है, समझ में नहीं आ रहा, तो दोस्तों और एक काम कर सकते हैं हम। देखिए मैं सिंपली इस फंक्शन को सिर्फ सिंपली ऐसे सिलेक्ट करता हूं दोस्तों, और हम कीबोर्ड की शॉर्टकट की यूज करेंगे control R, control R press करेंगे दोस्तों, तो ये फॉर्मूला आपके राइट साइड के सेल में भी अपडेट होगा। ये फंक्शन ने आपको फेब की हाईएस्ट सेल यहाँ पे आपको डिस्प्ले की है, ये मार्च की, अप्रैल की, मई और जून। इस तरीके से दोस्तों आप ये Maximum Function यूज करके किसी भी नंबर सीरीज का Highest Number फाइंड आउट कर सकते हैं। ये बहुत सारे कंपनी में यूज होता है दोस्तों। तो आशा करता हूँ दोस्तों कि आपको ये मेरा सेशन पसंद आया होगा दोस्तों। तो इस वीडियो को लाइक और कमेंट करना मत भूलिए दोस्तों। धन्यवाद।